श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जैसा कि आप सब जानते हैं, कार्तिक मास का बहुत ही पवित्र महीना चल रहा है और कल है कार्तिक मास की दसवीं तिथि। पूज्य गुरुवर जी ने बताया कि दसवीं तिथि पर करने वाले दो ऐसे विशेष उपाय हैं जिसको करने के बाद आपकी कोई ऐसी मनोकामना नहीं जो पूर्ण ना हो सके। अगर आपके जीवन में बहुत कष्ट हैं, एक समस्या खत्म नहीं होती, दूसरी समस्या आ जाती है, एक एक रुपए के लिए भी आपको खर्च करने के लिए सौ सौ बार सोचना पड़ता है। नौकरी में समस्या चल रही है, व्यापार घाटे में चल रहा है, तो पूज्य गुरुवर जी ने बताया कि एक छोटी सी डंडी से आप ये उपाय कार्तिक की दसवीं तिथि के दिन कर लें तो आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। चलिए जानते हैं उस उपाय के बारे में, पर उससे पहले जो बंधु मेरे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लें, ताकि मेरे आने वाला वीडियो आपको सबसे पहले मिले। उपाय इस प्रकार है। इस उपाय को सिर्फ कार्तिक मास की दसवीं के दिन ही करना है। ये उपाय बहुत विशेष है। इसको साल में सिर्फ एक दिन ही, कार्तिक मास की दसवीं तिथि के दिन ही किया जाता है। गुरुजी ने बताया कि जो ये उपाय कर लेता है उसके जीवन के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। कार्तिक का महीना भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी और तुलसी जी को समर्पित है। इस दिन किया गया उपाय कभी खाली नहीं जाता। इस उपाय को करने के लिए हमें चाहिए तुलसी जी की सूखी हुई लकड़ी। आपके घर में तुलसी जी का पौधा लगा हुआ होगा और <clears throat> उसमें कोई डंडी सूखी हुई हो तो उसको ले लीजिए। अगर आपके पास पहले से सूखी हुई तुलसी रखी हुई है तो उसमें से आप तुलसी जी की डंडी ले सकते हैं। अगर आपके पास सूखी तुलसी जी की डंडी नहीं है तो आप आस पड़ोस के किसी घर से भी तुलसी जी की डंडी ले सकते हो। एक पतली सी डंडी या सात डंडी पतली पतली लेकर उसको बांध लीजिए और उसके ऊपर थोड़ी सी रुई ज़रूर लपेट लें, क्योंकि अगर हम रुई नहीं लपेटेंगे तो हो सकता है कि वो ना जले। इसलिए अच्छे से उसके ऊपर रुई लपेट लेना। जैसे हम लंबी बाती बनाते हैं उस प्रकार उसको बना लेना और उसको गाय के घी में डुबो कर रख दें।
ये मिट्टी के दीपक में ही जलाना है, इसको आटे के दीपक में नहीं जलाना। शाम को आप भगवान नारायण के या कृष्ण जी के मंदिर जाएं और वहां जाकर इस दीपक को प्रज्वलित कर दें, आरती उतारें और वहीं बैठकर आपकी जो भी मनोकामना है उसको बोलें और भगवान से प्रार्थना करें कि हे भगवान, मेरा ये काम है, इसको आप पूर्ण कर दीजिए। और भगवान आपके ऊपर ज़रूर कृपा करेंगे और आपकी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। दूसरा उपाय है, उसको भी कार्तिक मास की दसवीं के दिन ही करना होता है। पूरे साल में सिर्फ एक ही दिन होता है जब हम इस उपाय को भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए आपको लेना है एक तांबे का लोटा, उसको जल से अपने घर से भर लेना है। सात चने की या मसूर की दाल के दाने और एक दो छोटे-छोटे गुड़ के छोटे-छोटे टुकड़े, तीनों सामग्री को लेकर पहुंच जाना है शिवालय। इस उपाय को आप सुबह भी कर सकते हो या शाम को भी कर सकते हो। मंदिर पहुंचकर सात दाल के जो दाने आपके पास हैं उनको आपने लोटे के अंदर डाल देना है और गुड़ को भी लोटे के अंदर डाल देना है और मंगलेश्वर महादेव जी का सिमरन करते करते शिवालय जाकर शिवलिंग के ऊपर धीरे धीरे करके इसको जल को चढ़ा देना है। याद रखना है कि जल को बहुत धीरे धीरे चढ़ाना है और मंगलेश्वर महादेव जी का नाम लेते जाना है और वहीं बैठकर जल चढ़ाने के बाद आपने 108 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या नमः शिवाय का जाप भी कर लेना है और उसके बाद अपने घर वापस आ जाइए। पूज्य गुरुदेव जी ने बताया, जो लोग अपना घर लेना चाहते हैं, फ्लैट लेना चाहते हैं या ज़मीन लेना चाहते हैं, उनको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। ये उपाय भी दसवीं तिथि के दिन ही करना है। ये उपाय भी बहुत विशेष है, इसलिए चाहें तो आप दोनों ही उपाय कर लें या जो भी आप कर सकें, पर करना इन दोनों उपायों को दसवीं तिथि के दिन ही है। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक अच्छे उपाय के साथ। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।